जीद जी, Welcome to London, from Paris. तो पारिश से लंडन आके कैसा लग रहा है आपको, और क्या ज़्यादा पसंद है और क्यों ज़्यादा पसंद है? लंडन में मुझे सबसे ज़्यादा पसंद सेंट जेम्स कोर पार्क है. सेंज जेम्स पार्टी से करते हैं वकिंगम पैलेस के पास और हिंदुजा जी हैं जीपी और कलपेश और विवेक यहीं सब अपनी दुनिया है लंदन की और लंदन में एक तो आकर आपका दिमाग पुल जाता है यहां का मौसम इस समय हिंदुस्तान में बहुत गर्मी पड़ अभी एक पेरी से बाहर सेंट्रों पे एक शार है जो कायन फिल फेस्टिवल जहां होता है उससे गंटे की दूरी पर है वहां पर एक इंडियान लव स्टोरी है जिसके बारे में कम लोगों को पता है नेपोलियन बोना पार्ट वन जब मर गया था और उसकी मृत्यू के एक सब्सकी साल बाध 18-22 में एक ध्यां फ्रांश्वा अलाड नामका उसका कमांडर सoki कमांडर इरान में गया वहां सुछ फार्सी सीएफिव वहां से अफगानिस्तान होते हुए महराज़ा रंजीक सिंग के दरवार में पहुंछा और उसने महाराजा रंजीत सिंग पंजाब के राजा थे उस जमाने में और लाहौर राजदानी हुआ कर दी तो उन्होंने महाराजा रंजीत सिंग से उसने कहा कि मैं आपकी आर्मी को ट्रेंड करूंगा तो उसने फ्रेंच स्टाइल में आर्मी को ट्रेंड किया और वो प्र पान देई एक हिमाजलक प्रदेश की राजकुमारी थी जिससे उसका प्रेम हो गया उनके चार बच्चे हुए उसी की याद में वह फिर सेंट्रोपे के एक बगीचे में उन सब की आदमकद मूर्थियां लगी हुई हैं उनके स्टैचू है एक निर्वाना फिल्म लंडन में 2-3 फेस्टिवल है लंडन इन्डियन फेस्टिवल है जो कि काहरी साहनी करते हैं उस्पिंद चाधरी एश्यन लंडन फेस्टिवल करती है और एक रेंडांस फेस्टिवल शुरू हुआ है जिससे सुरीना नरूला जुड़ी हुई है तो यहां बहुत ही अब यह यहां की मस्ती और यहां का जीवन शुक्रिया